विसु खाते आविल श्री श्याम मंदिय सूरत धाम द्वारत दिव्यांगों माटे वेक्सिनेशन केम्प नू आयोजन करवा मा आवियोतु। आव वेक्सिनेशन केम्प बाबते वधु मायती श्री श्याम मंदिय सूरत धामना ट्रस्टी शुशिल भाई आने पूर्व स्टेंडिंग कमीटी ना चेर्मेन अनिल भाई गोपलानी ते मच्टिया आविला दिव्यांग वालियो पासे थी इविनिस चैनले जानी आती। श्याम मंदिर सूरत धाम के जो सेकेटरी है शुशिल भाई गाड़ो दिया साते और उनसे बात करेंगे कि जी सुशिल जी किस तरह का प्रोग्राम है और किस तरह से ये आगे बढ़ रहा है। पिच्चों को लाने की विवस्ता बसों द्वारा की गई है मंदिर ट्रस्ट द्वारा और सभी को आप देख रहे हैं वेक्षिन यहां पे लगाया भी जा रहा है। इनके सब के लिए बोजन की विवस्ता मंदिर द्वारा की गई है और इनके लिए गिफ्ट की विवस्ता की गई है और सब बच्चे उत्सा से वेक्षिनेशन लगा रहे हैं। श्याम मंदिर द्वारा पिछले लगबग पौने तीन महेने पहले से ही वेक्षिनेशन का कारिया चल रहा है। लगबग 21 लाग फूड पकेट मंदिर ट्रस्ट द्वारा वितरित किये गए थे। तो मंदिर ट्रस्ट इस महामारी के समय में एक ये प्रेणा स्रोत्र बना है कि मंदिर केवल मंदिर ही नहीं है, सेवा चेत्र भी है और हिंदुस्तान के सभी मंदिर इस चेत्र में आगे भी आये है। जी, कितने बच्चों का इसमें शमावेश हुआ है। इसमें लगबग आज एक सोपचास बच्चों का अभी तक रजिस्टेशन आया है। अब साम तक कितने आते हैं सब जगह से। वह अभी हमने वैसे टार्गेट 200 बच्चों का लेकि रखा है। जितने भी आएंगे फूसिस रहेगी जदा से जदा बच्चों के इसका लाब मिले। सब इस तरह से अलग-अलग स्टेशन बनाएंगे पीकप के लिए और बच्चों को वहां से लाया गया अक्सर नॉर्मल लोग जो अपना वेक्सिनेशन करवा लेते हैं यह आपने स्पेशल चाइड लोगों की किया है कैसा प्रति साथ मिल रहा है कैसा प्रति भाव मिल रहा है यह प्रति साथ बहुत सुन्दर मिल रहा है और हमारे स्मसी के पूर्व इस्ताइड अदक्स स्री अनिल भाई गोपलानी और मावजत जो यह बच्चों की संस्ता है उनके सुयोग से ये कारिय किया जा रहा है और बहुत ही सुंदर तरीके से काम हो रहा है कितने दिन का vaccination program रखा गया है ये particular आज के लिए specially रखा है फिर जुरुत पड़ेगी तो इस तरह का program फिर भी मंदिर ट्रस्ट वारा किये जाएंगे जी तो दर्शक मित्रो हमने बात की जो सेकेटरिय सुशील भाईस के साथ जिन्हों ने बताया कि vaccination program हर किसी के लिए बहुत जरूरी है vaccination होना बहुत ही जादा जरूरी है चाहे वो एक special child हो या फिर नॉर्मल इंसान हो तो ये थी आज की रिपोर्ट केमरेमेंट वाजिश बख्या के साथ मैं निकिता एबी नियुस सूरत मारो नाम समीर नायक उँँ पालसी आऊचू गैलेक्सी सर्गल आजे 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 करी रिला चे एकदम दिव्यांग बाला को माटे नुझे नेना वाली हो माटे उन्हें पेरेंट ने तकलिब हो पड़े चे तेने द्यानमा राखे ने जे आयो जन करवा माईवू छे ते गणू पसंस्वे निया चे अनेक समाज मा एक मोटू उधारन पूरू पाड़ेलू छे जे दिव्यांग बाला को माता पिता एरांध थाई छे अने इलो काने जे तकलिब पड़े छे तकलिब माधी आजे मुक्ती मड़ी छे ते वो अनू भिरू लो छे मारू बाला के तेवी स्वरस नीचे बेबी मारू दिव्यांगों ने माटे अजू भी कहीं इटलू ओछू छे पना आप खते जे करी ते प्रसंस नीचे अने जिया केम राखवा मावे छे तेनी आ नोद लिवा मावे तो मित्रों आपने वादकेरी वालियो साथे जे दिव्यांगों ना वालियो छे इमने जनावी की खूब सहरस छे ने दिव्यांगों माटे आप प्रत्थम प्रायरेटी आपका मावे छे खूबज प्रसंस नीचे आपने साथे आजे मोजू छे पूर्व स्टेंडिंग कमीटिया ने चैर्मेन अनिल भाई गोपलानी इमनी साथे वाद काशू सार आजे कारेकरम राखवा मावे छ सेवान ने अमने मावजत छे खाटू शाम मंदीर नी संस्था छे अमने बदा मित्र मंडर साथे वेगामारी ने वीचारी हूं के जे एमनार मल अढर उपरना एज़ जरा हो ता बाड़को छे तेलोगने वेक्सिनेशन माटे काई वीचार हूं जुए तो एक प्लानिंग कर सेवान ने वदूमावद युँ प्रेहतन करवा माँ जुए तो आप्रकार ना कोई बाड़को वेक्सिन थी वन्चीत न रही जै यहनी माटे ने वेवस्ता उभी करवा माँ जुए वेविचार हूं जुए तो आवा कारेकर्म करवा माँ जुए